Hello everyone, welcome to online study point. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम 1 सितंबर से रिलेटेड जितने भी करंट अफेयर के क्वेश्चन बन सकते हैं सबको डिटेल में डिस्कस करेंगे और सभी के एक्स्ट्रा फैक्ट भी जानने की कोशिश करेंगे। सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा। और अभी तक यदि आप लोगों ने Online Study Point को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप लोगों को नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और आप इस वीडियो की पीडीएफ टेलीग्राम से भी प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। हमारा पहला क्वेश्चन है, हाल ही में जारी सेफ सिटी इंडेक्स, इसमें कौन पहले स्थान पर रहा? तो अभी ही सेफ सिटी इंडेक्स जारी किया गया है जिसमें कि पहले स्थान पर रहा सिंगापुर, दूसरे स्थान पर रहा ओसाका और तीसरे स्थान पर रहा सिडनी। अच्छा, यह सेफ सिटी इंडेक्स है क्या? सेफ सिटी इंडेक्स यानी कि सबसे सुरक्षित शहर इसमें से कौन है? तो अभी हाल ही में इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट ने यह रिपोर्ट जारी की है जिसमें कि पांच महाद्वीपों में दुनिया भर के साठ देशों को रैंकिंग दी गई है, जिसमें कि तीन शहर कौन-कौन से सेफ है मैंने आपको बता दिया वन बाय वन। अब आपको मैं एक चीज़ बता दूं, ये जो साठ देशों की रैंकिंग जारी की गई थी इसमें भारत के दो शहरों को शामिल किया गया है, जिसमें कि जो मुंबई है इस रैंकिंग में पैंतालीसवें स्थान पर है और जो दिल्ली है इस रैंकिंग में बावन स्थान पर है। तो ये भी आप याद रखिएगा, मुंबई और दिल्ली। और मैं आपको एक चीज़ बता दूं, अभी 2019 में ही कुछ इंपॉर्टेंट इंडेक्स जारी किए गए हैं जो आपको मालूम होने चाहिए। जैसे कि अभी हाल ही में ग्लोबल पीस इंडेक्स जारी किया गया था जिसमें भारत की रैंकिंग कितनी थी? 141, और इसमें पहले स्थान पर कौन था? आइसलैंड, मैंने आपको बताया था। और अभी हाल ही में सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल इंडेक्स जारी हुआ था यानी कि एसडीजी, तो इसमें भारत की रैंकिंग थी 95। डेमोक्रेसी इंडेक्स में इंडिया की रैंकिंग है 41 और प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में भारत की रैंकिंग कितनी है? 140। और भ्रष्टाचार सूचकांक में यानी कि करप्शन इंडेक्स में भारत की रैंकिंग क्या है? तो करप्शन इंडेक्स में भारत की रैंकिंग है 78। भारत की रैंकिंग 78 है तो पहले स्थान पर कौन है? तो पहले स्थान पर रहा डेनमार्क, यानी कि सबसे कम करप्शन होता है डेनमार्क में। अभी मैंने आपको क्या बताया कि यह जो रिपोर्ट है वह इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट द्वारा जारी की गई है, तो इसके बारे में हम जान लेते हैं। जो इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट है इसकी स्थापना हुई थी 1946 में और इसका मुख्यालय कहाँ है? इसका मुख्यालय है लंदन में। तो ये भी आपको मालूम होना चाहिए। तो पहले क्वेश्चन से आपको इतनी सारी जानकारी मिल जाती है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। हाल ही में किस ई कॉमर्स कंपनी ने सिंगल यूज प्लास्टिक के इस्तेमाल पर प्रतिबंध लगाने का फैसला किया है? तो यह फैसला लिया गया है फ्लिपकार्ट के द्वारा। और फ्लिपकार्ट की यदि हम बात करें तो इसकी स्थापना हुई थी 2007 में, सचिन बंसल और बिन्नी बंसल ने इसकी स्थापना की थी। और फ्लिपकार्ट से रिलेटेड मैं आपको एक करंट अफेयर का क्वेश्चन बता दूं। अभी कुछ समय पहले ही फ्लिपकार्ट ने एक पहल लॉन्च की है, उस पहल का नाम आपको पता होना चाहिए।
फ्लिपकार्ट द्वारा भी हाल ही में समर्थ पहल लॉन्च की गई है। और क्यों लॉन्च की गई है? तो बुनकरों, दस्तकार, हस्तशिल्पकार, इन सभी को ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में लाने के उद्देश्य से फ्लिपकार्ट द्वारा यह समर्थ पहल शुरू की गई है। और फ्लिपकार्ट का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो फ्लिपकार्ट का हेडक्वार्टर है बैंगलोर में। और बात यहाँ पर सिंगल यूज़ प्लास्टिक के प्रतिबंध की आई है, तो मैंने कल के ही वीडियो में आपको बताया था कि अभी एयर इंडिया ने भी सिंगल यूज़ प्लास्टिक पर प्रतिबंध लगाने का फैसला किया है। और एयर इंडिया कब से सिंगल यूज़ प्लास्टिक बैन करेगी? तो यह 2 अक्टूबर से बैन करेगी, यानी कि महात्मा गांधी जी की 150वीं जयंती पर एयर इंडिया पूरी तरह से सिंगल यूज़ प्लास्टिक पर प्रतिबंध लगा देगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कब फिट इंडिया मूवमेंट की शुरुआत की? दोस्तों आपको डेट बताना है इसमें। यह शुरुआत की गई थी 29 अगस्त 2019 को और 29 अगस्त 2019 को ही राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। और क्यों मनाया जाता है? क्योंकि इस दिन हमारे जो हॉकी के जादूगर हैं उनका नाम क्या है? मेजर ध्यानचंद। उन्हीं का जन्म दिवस आता है 29 अगस्त को और इन्हीं के जन्मदिन के अवसर पर राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। और बात यहाँ पर राष्ट्रीय खेल दिवस की आई है तो आपको पता होना चाहिए कि इस बार राष्ट्रीय खेल पुरस्कार इसी दिन प्रदान किए गए हैं, जिसमें कि दो नाम सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जिन्हें राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार दिया गया है। क्या नाम है? बजरंग पुनिया और दीपा मलिक। इसमें दीपा मलिक का नाम इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि दीपा मलिक जो है भारत की पहली पैरा एथलीट बन गई हैं जिन्हें राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार दिया गया है। बात यहाँ पर राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार की आई है तो इसकी स्थापना हुई थी 1991 में और सबसे पहले किसे दिया गया था? तो सबसे पहले प्रदान किया गया था विश्वनाथन आनंद को, ये भी आप याद रखिएगा। और मोदी जी ने ये जो फिट इंडिया का जो मूवमेंट है शुरुआत तो की है, तो कहाँ से की है? तो इंदिरा गांधी स्टेडियम से इसकी शुरुआत की है। और बात यहाँ स्टेडियम की कर ही रहे हैं हम, तो आपको मालूम होना चाहिए कि दिल्ली के फिरोज शाह कोटला स्टेडियम का नाम बदलकर क्या रख दिया गया है? अरुण जेटली स्टेडियम, जो कि भारत के पूर्व वित्त मंत्री थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने वॉक टू वर्क अभियान शुरू किया है? तो अभी हाल ही में मेघालय ने वॉक टू वर्क अभियान शुरू किया है। अभी मैंने आपको क्या बताया कि 29 अगस्त को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा फिट इंडिया एक्ट की शुरुआत की गई थी और इसी पर बेस्ड है वॉक टू वर्क। अभी है क्या? तो यह फिट इंडिया मूवमेंट का एक हिस्सा है जो कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा देश में शुरू किया गया है और यह स्वास्थ्य और फिटनेस पर बल देने के लिए यह योजना है। क्या है? वॉक टू वर्क। और इसे शुरुआत किया है मेघालय ने। तो मेघालय के मुख्यमंत्री कौन है? मेघालय के मुख्यमंत्री है कॉनराड संगमा। और यहाँ के governer कौन है? तथागत रॉय हैं मेघालय के governer. और एक चीज़, इसे मैं आपको करंट अफेयर से रिलेट करना चाहूँगी। मेघालय भारत का जल नीति लागू करने वाला पहला राज्य बन गया है। आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम में क्वेश्चन कि ऐसा पहला राज्य कौन सा है जिसने जल नीति लागू किया था, तो वह है मेघालय। और अभी पिछले महीने ही भारत और चीन के बीच की एक्सरसाइज हैंड इन हैंड जो होती है वह मेघालय में ही संपन्न हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मेगा वेंडर मीट इसका आयोजन कहाँ किया गया? तो दोस्तों वेंडर आधार का विस्तार करने और Railway क्षेत्र में अधिक से अधिक व्यापार के अवसरों में जानकारी फैलाने के लिए इसकी बैठक हुई थी। इसका नाम क्या है? मेगा वेंडर मीट। और इसका आयोजन किया कहाँ गया था? इसका आयोजन किया गया था लखनऊ में। और लखनऊ को नवाबों का शहर कहते हैं, मैंने आपको कई बार बताया है। और लखनऊ से आपको क्या याद आता है? तो लखनऊ जो है हमारे जो रक्षा मंत्री है, क्या नाम है उनका? राजनाथ सिंह जी। राजनाथ सिंह जी का निर्वाचन क्षेत्र है लखनऊ। और लखनऊ उत्तर प्रदेश से मैं आपको एक करंट अफेयर का क्वेश्चन बता दूं। हाल ही में 22 करोड़ से अधिक पौधे लगाकर उत्तर प्रदेश ने वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम किया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको याद होना ही चाहिए। और उत्तर प्रदेश से ही सबसे ज़्यादा लोकसभा सीटें आती हैं, कुल 80। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसके द्वारा नई दिल्ली में स्कूली शिक्षा के लिए दुनिया के सबसे बड़े एकीकृत ऑनलाइन जंक्शन, इसका नाम आप याद रखिएगा शगुन, इसकी शुरुआत किसने की है? तो इसकी शुरुआत की गई है एमएचआरडी द्वारा, यानी कि मानव संसाधन विकास मंत्रालय के द्वारा। और बात यहाँ पर एमएचआरडी की आई है तो हमारे मानव संसाधन विकास मंत्री कौन है? हमारे मानव संसाधन विकास मंत्री हैं रमेश पोखरियाल निशंक। रमेश पोखरियाल निशंक इनका नाम है। और इनका निर्वाचन क्षेत्र क्या है? तो इनका निर्वाचन क्षेत्र है हरिद्वार। और इस जंक्शन का नाम आप ज़रूर याद रखिएगा, सगुन जंक्शन की शुरुआत की गई है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और यह दुनिया का सबसे बड़ा एकीकृत ऑनलाइन जंक्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में UEFA women player of the year का खिताब किसने जीता है? तो यह खिताब जीत लिया है लूसी कांस ने। और मैंने आपको कल के ही वीडियो में बताया था कि UEFA men's player of the year किसने जीता था? वर्जिल वैन डिजेक ने। और वुमन का किसने जीत लिया है? लूसी कॉन्स ने। और बात यहाँ पर यूईएफए की आई है तो इसका फुल फॉर्म क्या होता है? Union of European Football Association. इसकी स्थापना हुई थी 15 जून उन्नीस सौ चौवन को और इसका मुख्यालय है न्योन स्विट्जरलैंड में। और फीफा रैंकिंग में इंडिया का कौन सा स्थान है? फीफा रैंकिंग में इंडिया का स्थान है 103, तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सरकार ने किसे यूएई के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया है? तो यह नियुक्त किए गए हैं पवन कपूर। और पवन कपूर जो है 1990 बैच के आईएफएस ऑफिसर हैं। और यह किसका स्थान लेंगे? तो यह नवदीप सिंह पुरी का स्थान लेंगे। अच्छा, मैंने दो अन्य राजदूतों के नाम लिखे हैं, ये करंट से रिलेटेड है। मैं आपको बता दूं, आप सभी जानते हैं कि जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 हटाने के बाद पाकिस्तान बौखलाया हुआ है और कुछ समय पहले ही उसने इंडिया के साथ सारे तरह के ट्रेड खत्म करने की घोषणा की थी और जो इंडिया के एम्बेसडर थे पाकिस्तान में उन्हें निष्कासित कर दिया था। तो जो इंडिया के एम्बेसडर थे पाकिस्तान में उनका क्या नाम है? उनका नाम है अजय बिसारिया। और जो पाकिस्तान के एम्बेसडर थे भारत में उनका नाम क्या है? मोइनुल हक। ये दो एम्बेसडर इंपॉर्टेंट है क्योंकि करंट से रिलेटेड है, इसलिए आप ज़रूर याद रखिएगा। और बात यहाँ पर यूएई की आई है तो आपको क्या याद आता है? अभी हाल ही में ऑर्डर ऑफ जायद से नरेंद्र मोदी जी सम्मानित किए गए हैं। यह यूएई का प्रतिष्ठित नागरिक सम्मान है, ये आप ज़रूर याद रखिएगा। और एक चीज़ करंट अफेयर से मैं बता दूं, यूएई का जो दुबई एयरपोर्ट है वह इंडियन करेंसी को अलाउ करने वाला विश्व का पहला एयरपोर्ट बन गया है। विश्व का पहला एयरपोर्ट बना है, इसलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप ज़रूर याद रखिएगा। और दुबई की कैपिटल क्या है? दुबई की कैपिटल है अबू धाबी। और दुबई की करेंसी क्या है? दुबई की करेंसी है दिरहम। और यहाँ की प्रेसिडेंट कौन है? तो खलीफा बिन जयाद अल निहान है यूएई के प्रेसिडेंट, ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य की सरकार ने आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग को 10% आरक्षण यानी कि 10% रिजर्वेशन देने का फैसला किया है? तो यह फैसला लिया गया है छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट के द्वारा। और बात यहाँ पर छत्तीसगढ़ की आई है तो छत्तीसगढ़ के जो मुख्यमंत्री हैं उनका नाम क्या है? छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री है भूपेश बघेल। यहाँ की गवर्नर इंपॉर्टेंट है क्योंकि अभी हाल ही में नियुक्त हुई हैं, इनका नाम है अनुसुईया उइके। और छत्तीसगढ़ से रिलेटेड मैं आपको एक करंट अफेयर का क्वेश्चन बता दूं। हाल ही में छत्तीसगढ़ का जो अंबिकापुर है वहां पर भारत के पहले गार्बेज कैफे का शुभारंभ किया गया है। गार्बेज कैफे यदि आपसे पूछा जाए कि भारत का पहला गार्बेज कैफे कहाँ शुरू किया गया है, वह किया गया है छत्तीसगढ़ में। और छत्तीसगढ़ में भी कहाँ? तो अंबिकापुर में, ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के किस शहर में दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम तैयार किया गया है? दोस्तों यह न्यूज़ चर्चे में थी, लेकिन अब यह जो स्टेडियम है तैयार हो चुका है और यह कहाँ स्थित है? तो यह अहमदाबाद शहर में स्थित है। यदि आपसे पूछा जाए, यदि राज्यों के नाम दे दिए जाए तो राज्यों में है गुजरात में स्थित, लेकिन शहरों में आपसे पूछा जा रहा है तो यह अहमदाबाद में स्थित, ठीक है। और यह विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम है, इसलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यह 700 करोड़ की लागत से बना है और यह 63 एकड़ जमीन पर बना है, इसलिए इनका नाम इंपॉर्टेंट है। और इस स्टेडियम का नाम सरदार वल्लभ भाई पटेल के नाम पर रखा गया है, तो ये भी आप याद रखिएगा। और बात यहाँ पर गुजरात की आई है क्योंकि अहमदाबाद गुजरात का ही एक शहर है। गुजरात के मुख्यमंत्री कौन है? विजय रूपाणी। और यहाँ के गवर्नर कौन है? तो गुजरात के गवर्नर है आचार्य देवव्रत।
और गुजरात में ही भारत का पहला डायनासोर पार्क खोला गया है, मैंने कल ही बताया था। अब चलते हैं कल के सवाल की तरफ। कल मैंने पूछा था हाल ही में किस देश ने व्यापारिक तौर पर 5G मोबाइल नेटवर्क लॉन्च किया है, तो यह लॉन्च किया है दक्षिण कोरिया ने। और अक्सर पूछा जाता है कि उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया को विभाजित करने वाली रेखा को क्या कहते हैं, तो उसे कहते हैं अड़तीसवीं समांतर रेखा, यानी कि 38 पैरेलल लाइन। ये भी आप याद रखिएगा। अब आपके लिए आज का सवाल है, हाल ही में भारत की पहली बैटरी चालित सिटी बस सेवा कहाँ शुरू की गई है? तो इसका जो भी आंसर है आपको कमेंट बॉक्स में देना है और आंसर के साथ आप इस क्वेश्चन की जितनी भी डिटेलिंग लिख सकते हैं ज़रूर लिखिएगा। तो आई होप ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया है। पसंद आया तो अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप में शेयर जरूर करिएगा और Online Study Point को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। Thank you so much.